So Hello Friends and Welcome to the New Video So Friends, जैसा कि आप वीडियो का टाइटल देख रहें कि आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे हम लोग स्टार्टिंग में मतलब स्टार्टिंग की एक गंटे में एक बहुत अच्छा पैसा ट्रेडिंग से बना सकते हैं वीडियो में मैं आपको एक पूरा step wise process बताऊंगा और साथ में मैं आपको अपना personal strategy भी बताने वाला हूँ जो कहीं न कहीं आपको स्टार्टिंग में अगर आप फॉलो करते हैं तो आपको बहुत बढ़िया results देखने को मिलेंगे आप देखेए depend करता है कि आपका risk कितना है अगर आपका risk 500 का होगा तो आपको 700 से 1000 का return मिलेगा कभी कभी आपको 1500 भी देखने को मिल सकता है बट बहुर्दम आपको देखने को नहीं मिलेगा वहीं पर अगर आपका risk 1000 का है तो आपको 1000 से ओफर 1500 2000 तक normally आपको return देखनी को मिल जाते हैं एक चीज और trading में losses भी होते हैं तो losses को भी आपको accept करना पड़ेगा losses are part of game लेकिन हाँ एक चीज में आपको clear कर दूँ कि अगर आप steps को daily follow करेंगे तो आप week on week month on month एक बहुत बढ़िया पैसा बना कि आप market से ले जाएंगे तो देखिए फ्रेंट्स पहला step क्या करना है कि आपको google पर करना है global markets money control okay जैसे हम लोग इंटर हिट करेंगे आपको पहली link को open करना है अब देखिए जैसे ही आप पहली link open करेंगे आपको यहाँ पर details दिखती है कि overall global के market कहाँ पर treat कर रहे हैं अब देखिए आपको क्या करना है कि आपको बस दो से तीन market ही देखना है पहला आपको market देखना है US क second आपको देखना है European markets यहाँ पे तीन आपको European markets देखने को मिल जाते हैं और चौथा सबसे important है SGX Nifty इसको आपको देखना है तो देखिए एक दो तीन चार पांच पांच मार्केट हैं पांच में से अगर तीन market भी positive हैं तो आपको मान के चलना है कि आपका market कहीं न कहीं positive side ज downside जाने वाला है अब सबसे important क्या है कि आपको इसको जरूर देखना है SGX Nifty को अगर यह positive है ठीक है market open होने से पहले अगर आपने SGX Nifty को देख लिया और positive है तो आप मान के चलिए कि maximum time आपका भी market positive होने वाला है और अगर यह negative trade कर रहा है तो आपका भी market कहीं न कहीं negative है अब के दिन तो आप केवल in केवल short sell की position लेने वाले हैं तो अभी हम लोगों ने किया किया इतने step में हम लोगों ने देखा कि global market का help करके कि हम लोग का market किदर होने वाला है अब ऐसा क्यों करना है सर आपको because अगर आप market के side जाएंगे तो आपके profits जल्दी होते हैं बड़े होते हैं and accurate होते हैं मतलब आपकी accuracy कहीं ने कहीं because अब market के side हैं तो बहुत अच्छी होगी अब देखिए market open होने से पहले आपको कुछ patterns को draw करना पड़ेगा मैं patterns बता देता हूं बहुत ध्यान से सुनिएगा पहला pattern रहेगा हम लोग का descending triangular pattern second रहेगा ascending triangular pattern तीसरा हम लोग कर आती है और upside से भी share ने उस trend line को respect दिखाया है तो हम लोग उसको बोलेंगे descending triangular pattern time frame आपको रखना होगा कि अवल 5 minute का second pattern आपका क्या रहेगा आपने resistance draw किया ऐसे करके ठीक नीचे से trend line आ रही है ऐसे करके और share उसी के बीच में trade किया है तो इसको भी हम लोग select करने वाले है for next day अब next day का मतलब क्या है आपको market open होने से पहले ऐसे stock ढूणने है 5 minute के time frame में मैं आपको अभी chart पे दिखाऊंगा जिनमे ascending triangular descending triangular and symmetrical triangular pattern का formation हुआ हो 5 minute के time frame में market open होने से पहले अब symmetrical क्या होता है सर एकदम logical है ऐसे मैंने draw कि आप side से और ऐसे trend line draw कि मैंने down side से अब इसमें एक range मे trade करता है और जिस side भी breakout या breakdown करता है आपको बढ़िया moment देखने को मिलती है एक चीज़ और friends अगर descending triangular का breakdown होगा तो हम लोग कियवाल सौट सेल करेंगे no buying same condition अगर हम लोग ascending triangular pattern को देख रहे हैं तो कियवाल हम लोग buying का ही सोचेंगे downside का सौट सेल आपको नहीं सोचना है तीस अब आपने इसको select कर लिया market open होने से पहले आपने इसको select कर लिया आप इसको draw कर लिजे more of a descending triangular pattern है मैंने आपसे क्या बोला था इसमें हम लोग केवल सौट सेल का सोचेंगे अब trade कैसे लेना है trade आपको लेना है इस support का breakdown होगा एक candle के नीचे close करें इसके लोग पे आपको trade देना है अब अगर आप देखें तो आपका trade बना है लगबग 10-15 के करीब है यहां पर trade बना है swing high पर आपने stop loss लगाया और देखिए कितनी बढ़िया moment आपको देखने को मिली है अब एक चीज आपको ध्यान देनी है यहां पर इस दिन आपका market obviously negative होना चाहिए अगर positive होग positive का मतलब होता at least 0.3% से market 5050 positive हो आपको वहाँ पे side में दिख जाएगा अगर इससे कम होगा तो भी आप short sell कर सकते हो because वो फिर range bound movement होती है बट अगर positive है 0.3% से उपर तो आप short sell के trade नहीं लेने वाले हो same condition अगर आपका trade positive side बनता है buying side का बनता है बट अगर market minus 0.3% से और देखे कितना बढ़िया target आपको देखने को मिला है target आपको क्या रखना होगा target आपको रखना है 1 is to 1.5 पहला target और 1 is to 2 दूसरा target मान लीज़े अगर आपने 100 quantity ली है तो क्या कीज़े आप पहली quantity जल्दी निकाल दीजे 1 is to 1.5 पे second quantity आप 1 is to 2 पे trail कर सकते है या फिर आ 70% 1 is to 1.5 पे निकाल लीजे और remaining 30% की quantity stop loss लगा कि आप 1 is to 2 के लिए जा सकते हो देखे फिर्ट्स पैटर्न कितना अच्छे तरीके से काम कर सकते हैं आप बस चार्ट पर focus करना आपको यह देखे perfect ascending triangular बना यहां पे share gap up हुआ है तो क्या आप तुरंट बाइंग करेंगे जी 10 मिनट रुका रहा है 10 मिनट यहां रुका रहा वैसे हम लोग का यहां 25 से 30 मिनट रुका है यहां पर break किया यहां पर आपने stop loss लगाया swing high मतलब आज के हाई पर आपको बाइंग करनी है देखिए कितनी बढ़ी है moment आपको यहां पर देखने को मिली है अब अगर मैं आपको रिस्टो रिवार्ड दिखाऊं तो यहां पे भी आपको रिस्टो रिवार्ड लगबग 2.5 तक गया है मतलब 1-2.5 गया है अगर आपका रिस थाउजन का है तो डाई जार रुपए का आपका टार्गेट दिख रहा होता तो यह चीज आपको ध्यान देनी है कि profit booking करते रहन नॉर्मल छोटा मुटा गयाप ट्रेंगुलर पैटन के अंदर है तो उसको लोग नॉर्मल मालेंगे पहली कैंडल बनने दीजे मैंने बोला है कि closing above trail line बहुत जरूरी है resistance के उपर closing बहुत जरूरी है यहां पे close हो गया इसके high पे buying करते हैं यहां पे swing low पे stop loss लगाते देख इसलिए आपको थोड़ा सा time chart पे spend करना पड़ेगा अब यहां पे अगर आप देखें तो perfect symmetrical triangular pattern का formation है share gap down हुआ then we have to wait for swing low यहां पे swing low बना share उपर गया अब आपने क्या करना है यहां पे short sell करना इधर देखिए यहां तक नीचे तक गया फिर आपका उपर reverse कर गया still यहां प भग 1.2 तक गया है मतलब 1-1.2 गया है अगर आपकर इस thousand का है तो 1200 रुपय का profit हो रहा था अब आपको सर आपने तो बोला था कम से कम 1.5 का target रखना है 1-1.5 का तो आपको simply क्या करना है कि यहां पे अगर trade उपर आएगा है तो आपको 10 मिनट तक wait करना है आपके entry price के पास च top loss तक नहीं जाने देना है trade को ठीक 15 मिनट तक hold कीज़े अगर नहीं जाएगा simply तुरंद trade से निकल जाईए next talk अगर मैं आपको दिखाऊ 5 मिनट के time frame में आपको सभी चीज़े देखनी है reliance industries यहां पे symmetrical triangular pattern का formation है perfect है maximum आप 2-2 दिन minimum रखिएगा एक दिन के अंदर अगर patterns बन करनी है stop loss अप लगाएंगे swing low शेर देर तक रुका रहा लेकिन last में आपका target बहुत असानी तरीके से achieve हो गया है एक चीज़ आपको और ध्यान देनी कि कभी कभी क्या होता है swing high बनने के बाद trade ग्यारा बजे बनेगा 12 बजे तो अब limit price लगा दीजिए आपको high पे buying करनी है आपने high पे buying लगा दी stop loss आप swing low लगा के चले जाईए ठीक है target आप लगा लिजे तो आप ऐसे भी कर सकते हैं बस आपको क्या करना है कि 10-15 तक देखना है trade बनेगा तो ठीक है maximum time बन जाते हैं बट still अगर नहीं बनता है तो आप limit order लगा के छोड़ दीजे so friends I hope आपको वीडियो में सबी चीज समझ में आई होंगी देखिए जो भी चीज मैंने आपको बताई है यह maximum time किया होता ना starting में ही काम भी करता है मेरा perfect setup है ascending, triangular, descending, triangular and symmetrical मैं maximum time trade करता हूँ बस आपको क्या करना है मैं एक बार आपको summary बता हूँ एक दिन पहले जैसे market open होने उसके पहले या तो morning में या फिर evening में आप perfect symmetrical triangular ascending and descending वाले draw कर लीजिए अब देखिए market को सुबह आके देखिए market क्या positive है क्या बहुत जादा positive है तो buying side का ही कीजिए मतलब ascending triangular और symmetrical descending वालों को छोड़ दीजिए और vice versa आपको अगर market negative होगा तो देखना पड़ेगा अब में थोड़ा सा time लएगा आप क्या कर सकते हैं यूटूब ये google पर search कर सकते हैं क्या symmetrical and ascending descending triangulars होते हैं आपको बहुत बड़ी idea मिल जाएगा still मैंने आपको समझा दिया है with the help of charts तो obviously वहाँ से आपको help मिल जाएगी minimum तीन बार touch होना चाहिए जितनी ज़्यादा बार touch होगा ह हमारे लिए beneficial है so friends अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो please आप हमारे चैनल को subscribe कीजिए and अगर आपने bell icon को press नहीं किया तो उसको भी press करना बिलकुल मत भूलिएगा अगर वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को like कीजेगा हमारा aim रहेगा at least thousand like वीडियो के regarding आपका क कोई भी कमेंट है मुझे आप कमेंट करके बताइए definitely आपको वहाँ पर reply मिल जाएगा so friends thanks for watching this video God bless you all bye bye